आने वाले दिनों में Green Energy के छेतर में Anti-PayCip बहुत Best काम करेगा तो इसलिए Malaysia आंसिक रूप से बाहर निकल सकते हैं या थोड़े-थोड़े बाहर निकलेंगे या पूरा बाहर निकलेंगे ये आपको समझने है कि वह बाहर जरूर निकलेंगे वह बाहर जरूर तरिक वहां जि क्योंकि सब्देशी में ज़्यादा जो से निउस जोन निकल कर आ रही है वो कहीं न कहीं मुझे बील की तरफ अपनी दिसा निदेश को जाती भी लग रही है बच जाते हैं तो फिर हम सोचते हैं यार कुछ ऐसा शेर मिल जाए अगर रख भी लेना कम भी हो जाए तो टैंसन ना हो कि दीरे दीरे जब आपको लोस होगा ना तो आपका ना इन्वेस्टमेंट करने का मन हट जाएगा बिलकुल बिलकुल मन हट जाएगा जादा पैसा हमें बरबाद कर देता और जादा पैसा भी हमें अबाद भी कर देता दोनों की जो definition होती है उसके बारे में मैं थोड़ा सा अपना के अनुसार जो आपको लग रहा है उस पर अपनी अबदी को और बढ़ा लेना चाहिए यानि की फार्मा सेक्टर की तरब अब आपको रुक करने का टैम आ गया लेकिन ये नमस्कार मैं स्वागत करता हूँ आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है सारतक बजार से आज बात करेंगे सर NTPC की बात करेंगे Yes Bank की और बात करेंगे BEL की और बात करेंगे BPCL और Vodafone Idea की सर इन सब की बात करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं की जिस तरीके से करोना वाइरस के मरीजों की संक्या बढ़ती जा रही है जहां कल जो Korona virus के एक ही दिन में नई मरीज जो आई है वो करीब 754 आई है इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कि virus जो है ज़्यादा से ज़्यादा फैलता जा रहा है और आने वाले दिनों में आप इसके अनुसार जो आपको लग रहा है उस पर अपनी अब्धी को और बढ़ा लेना चाहिए यानि की फार्मा सेक्टर की तरब अब आपको रुक करने का टैम आ गया लेकिन ये तीन मेने का आपको व्यू लेकर चलना पड़ेगा उसके बाद से आपको फार्मा सेक्टर में नॉमबर तक तेजी के असार देखने को मिलेंगे इस बात को भी आपको समझ कर चलना पड़ेगा मेरे एक सस्क्राइबर ने मुझे का कि उनका जो पॉर्टफोलियो है यानि की होल्डिंग वाला एक अपस्टोक का उनका एकाउंट है उसके अंदर उनकी 11 लाग की होल्डिंग है वो चाते हैं कि उनको ना उप्सन करना है लेकिन मैं उनको एक सला दूँगा क्योंकि उनने मेरे से सला मांगी है तो मैं उनसे कहूंगा कि आपका जो होल्डिंग वाला एकाउंट है उसमें कभी भी इस तरीक के काम ना करें कि जादा पैसा हमें बर्बाद कर देता और जादापैसा भी हमें अबाद भी कर देता है दोनों की जो definition होती है उसके बारे में मैं थोड़ा सा अपना विचार रखूंगा और आपको देखना है कि जो मैं आपको बोल रहा हूं वो सही है या नही है आप comment कर देना सर्फ देखो जब हमारे पर ज़्यादा पैसा हो जाता है तो हमें risk लेने की भ पैसा लगा कर डबल और जीरो कर सकते वो सुरुवाती तोर पर है तो मेरा मानना है कि वहाँ पर उस account पर यह काम ना करें जिस पर आपकी ज्यादा holding होती है दीरे दीरे जब आपको loss होगा ना तो आपका ना investment करने का मन हट जाएगा बिलकुल बिलकुल मन हट जाएगा दीर हम सीखते हैं तो हमें बहुत कम पैसा लगाना चाहिए ध्यान रखना जब हम कुछ सीखते हैं तो step by step हमें पैसा लगाना चाहिए मेरा मानना है कि उनको 11 लाग की उनकी holding है उस account में बिलकुल भी यह काम नहीं करना है बलकि एक दूसरा account खोलिए चाहिए आप एंजल वन कभ पास बहुत पैसा है तो आप लोस होते हैं दूसरा पैसा डालोगे तो मेरा मानना है कि अगर आप ऐसे काम के लिए कर रहे हैं तो आपको दूसरा account खोलना चाहिए सिरफ उस चीज के लिए वह account रख दो और investing को कभी नहीं छोड़ना है ध्यान अकना जो बड़े-बड़े investor ह होते हैं ना वह पहले option trading करते थे उसमें से वह हटकर investing में जब ऐसे बड़े-बड़े लोगों को investing अच्छी लगती है तो ध्यान लकना उन्होंने अपने पैसे को बढ़ाया भी उससे उनको पता भी है कि नहीं भाई इसमें पैसा डूब भी सकता है इसलिए वह investing के तरब आ लासा करता हूं कि आप यह चीज समझ गए होंगे बीपी जहां आपको महारतन एक कंपनी जो जिसकी अभी लासा आपको मैंने पहले से ही अच्छी दिखा कर चलिए मैंने का था कि जब आपको पैट्रोल पंप में एथनोन वाला पैट्रोल भी मिलेगा और फिर उसके बाद इवी सेक्टर जिस तरीके से ज़्यादा बढ़ता जा रहे है लेक्रिक वहां जिस तरीके से ज़्यादा होते जाएंगे उसके अंदर यह तेल वाली कंपनी कहीं ना कहीं अपने चार्डिंग स्टेशन को भी बढ़ाती हुई नजर आएगी तो बीपी सीयल ने चल छे चार-30 के अंत तक लगा देंगे तो इनको सिर्फ पैट्रोल का काम कर रही है सिलेंडरों में काम करी वह नहीं सोचना है बलकि आगे बढ़ना है उनकी छमता देखने की इलक्रिक वानों को चार्ज करने के लिए अपनी दिसा बना रही है तीस मिनट में अगर यह किसी गाड सामें चेंज हो जाती है याने की वह देख रही है कि आगे जब इलक्रिक कारों में या बाइकों में इतनी चीज़े होंगी निकलेंगी यह ज़्यादा बिकेंगी तो उसकी सुरुवात बीपी सीयल ने अप से कर लिए तो यह दूर की मंसा को भाप रहे हैं और कहीं न कहीं कि यह ऐसे राजमारगो पर अपने इस्टेशन लगा रहे हैं जो आगे जाकर इनको बहुत अच्छा करके जाएगा ही जाएगा बात करेंगे सर यस बैंक की यस बैंक की तेजी जो आ रही है इसके बारे में मैं पूर्ण त्यासे चार से पांथ दिन में आपको बता कर चला रहा हूं इसके अंदर से जितने भी निवशक에 वह पूर और आंसिक रूप से बाहर निकल सकते हैं या थोड़े-थोड़े बार निकलेंगे या पूरा बार निकलेंगे यह आपको समझना है की इसके अंदर जो तेजी आ रही है इसको आपको वो तेजी नहीं समझनी है बलकि वो तेजी समझनी है कि हमें अगर प्रॉफिट आ रहा है तो हमें भी प्रॉफिट लेना है क्योंकि वो जो भी इसके अंदर है जो भी नियूज आ रही है चाए बैंक हो चाए व्यक्तिकत लेना बलकि सोचना है कि अगर ये और उपर जाएगा तो कोई न कोई इसके अंदर से कभी ने कभी निकलेगा फिर वो न्यू हो जाएगी फिर शेयर प्राइज नीची गया है और लंबा समय बनाना है तो फिर mutual fund वाले को देखकर चल लो जिस तरी के समय ने कल आपको बताया के लिए सरकार भी जादा से जादा काम कर रही है तो आपको कैसा मैसूस होगा आपको लगेगा कि जो इंडिया की कंपनी है अपने सवदेशी जो समान वो बनाती है उसके अंदर उन कंपनियों का बेड़ा पार होने वाला है क्योंकि सरकार चाहती है कि सवदेशी जितनी भ बनाए और वो किसी भी छेत्र में जो इंडिया में वर्क कर रहे हैं उसको वो समान की आपूर्ती करें राजनाथ जो हमारे रक्षा मंत्री हैं उनकी अध्यक्षता में एक बहुत ही बड़ी नियूज निकल कर आ रही है जिसके अंदर रक्षा के शेरों में अच्छी तेजी क असार आपको आने वाले दिनों में दिख सकते हैं मेरा माना है कि जो ज़्यादा से ज़्यादा सवदेशी उत्पाधन का उत्पाध करता है तो उसके अंदर मुझे बरभ केनाम से शेर आता है यह क्यों लग रहा है क्योंकि अटँक्तर परसैंड का इनका कारोबार है न वो आपको सवदेशी जो ये निर्मान करते हैं कोई सा भी समान उसके लिए है बाकि 90% ये रक्षम से अपने रिवेन्यू को बढ़ाते हैं जिस तरीके के समान बना के तो कहीं न कहीं एक न्यूज जो निकल कर आ रही है वो कहीं न कहीं मुझे बील की तरफ अपनी दिसा मिल गई है जो राजनाद जी के अध्यक्सा के रूप में निभरी है नहीं कि उनके द्वारा ये काम हो रहा है तो कहीं न कहीं आपको यह नहीं दिखता है कि जब यह निकल करा रही कि 70,584 क्रोड रुपे का समान खरीदा जाएगा सेना के लिए तो वह किसलिए खरीदे जा जो सेनाई में काम करती है यह आपको समझकर चलना पड़ेगा और जब यहां सब्देशी निर्माण आगे तो यहां पर जो ऐसी कंपणिया है गेरेलू कंपणिया है उनको और बढ़ने का मोका मिलेगा और आत्म निर्भर जो भारत बनना चारा है उसके तहत यह काम हो रहा कि यहां की कंपनिया मजबूत और अपना सेना भी मजबूत हो तो रक्षामंद यह बहुत बैस्ट नियूज निकल कर आ रही है यह आपको सर समझ कर चलना पड़ेगा तो कहीं न कहीं बील जिस तरीके से आपको आगे की द्रश्टी दिखा रहा है मेरे क्याल से यह होल्ड वा लेकिन जब इस तरीके का शेर जो रक्षा के छेत्र में 80% का सवदेशी में काम करता है और 90% का इसका कारोबार रक्षा के छेत्र में तो यह कितना पोजिटिव सेंकिस मगर यह शेर 80 भी आए 70 भी आए तो चलेगा क्योंकि यह आपको समझना है कि यह शेर जो है आने वाले दिनों में बहुत अच्छी उच्छालों के साथ आपको मिलेगा क्योंकि मैंने आपको पहले बिता लीतियम आयन बैटरी के लिए भी काम कर रहा है यह कहीं चीजों के लिए काम कर रहा है यह आपको समझ कर चलें तो यहां भी यह आपको बहुत अच्छी दिसा के साथ जो था गुजराद GASE के साथ किया था यानि की GGL के साथ किया था गुजराद सूरत में क्या था वो एक दिसा Green Hydrogen के चेतर में हमें बढ़ा रहा था अब इनकी जाओे गजिसा ना इनकी एक company है neither 모르 NTPC Green Energy उसके अंदर ना Malaysia की Petronas ना अपना stake लेना चारी है 20% का क्यूंकि आने वाले दिनों में Green Energy के छेतर में NTPC बहुत best काम करेगा तो इसलिए Malaysia की एक company Petronas ने 20% stake लेने का मन बनाया है जो करीब 38 अरब रुपे करीब का है NTPC ने जो ये अनुमान लगाया था कि अगर ये इस तरीके से अपना stake को sale करती है तो वो 30 अरब रुपे का था तो अब जब इस तरीके की अभिलासा उनको ज़्यादा से ज़्यादा और ज़्यादा मिल रही है कहां 30 और कहां 38 तो यहाँ पर एक मंसा NTPC के अंदर पोजिटिव संकेत के साथ चलो क्योंकि भारत की सबसे बड़ी बिजली उतपादन कंपनी तो है और अब ये ग्रीन अनर्जी के छेतर में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ रही है और भार की कंपनी इसमें दिसा देख रही है क्योंकि एक कंपनी जब वर्क करती है उसे पैसों की जरूरत होती है तो फिर दूसरी कंपनी जब उस साथ मिल जाती है तो कहीं न कहीं पोजिटिव संकेत बन जाते हैं तो यहीं पोजिटिव जो संकेत होते हैं यह हमें भापने पड़ेंगे और NTPC ने यह जो काम किया है आने वाली दिनाओं में इसे होल्ड करने वाला शेर बना रहा है बहुत से लोग यह कहते हैं सर कि हम जब भी शेर लेते हैं वो डूब रहा है लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूँ कि अगर आपके पास अच्छे शेर हैं तो वो डूब कर भी उभरता है गिरावट तो सारे शेरों में चल रहिए बहुत से मेरे दोस्ते हैं फ़ंडमेंडल लेके बैडे बड़े शेरों की बारे में इसका फ़ंडमेंडल वह फच्छा है इसमें पैसे कमाऊँगे और मैंने कहीं बार देखा कि वो उसी से लोस कमा ले थे क्योवए कूए उनके प चमता गिरावट में डाउन हो जाएगी ना वो कभी भी जिन्दगी हो या शेर मार्किट हो पैसा नहीं कमा सकता बड़े-बड़े कहीं पर भी चले जाओ भाई लोस होगा लेकिन अगर आपने अपने प्रॉफिट की चमता को बनाकर रखा है उसके अंदर आपको जादा नही प्रॉफिट लेकर निकल रहे हो तो वहाँ पर भी आप एक बच रहे हो लेकिन अब आपकी मंसा बहुत ज्यादा कमाने की है तो वह इस मार्किट से हो तो जाएगा लेकिन उसके लिए स्टेप बाई स्टेप अपने दिमागों को आगे बढ़ाना पड़ता है बात करेंगे वोडाफोन आड़े की क्या वोडाफोन आड़े की अब ट्रेंज चलने हुश्टार्ट हो रही है क्यों हो रहे है क्योंकि दो नियूज निकलकर वोडाफोन आड़े में बड़िया निकलकर आ रहे है एक तो केर रेटिंग अजनसी ने इनकी रेटिंग को से स्टेबल से पो उपर कर जाए फिर भी उन्होंने वित्य जोकिम को देखकर ये रेटिंग बनाई है तो आपको एक चीज समझ लेनी चाहिए कि अगर वोटा फोन आइडिया 5G लॉंच करता है तो अपनी इस्तिति को बेतर करेगा फंड लाएगा तो भी अपनी इस्तिति को बेतर करेगा तो ये सारी चीजों को भापकर रेटिंग ने इनकी रेटिंग को अपग्रेड किया है तो एक न्यूज तो सरी होगी दूसरी न्यूज जो आ रहे है सबसे पोजिटिव आ रहे है लेकिन इस न्यूज ने इसके उपर एफेक्ट क्यों नहीं डाला ये मुझा पता नहीं या तो कुछ हपतों के बाद ये न्यूज निकल कर आई जो एक पोजिटिव संकेट डाल रहे है इसके बाद भी परमोटर आगे भी इस तरह के का फंड डाल सकते हैं ये पहला फंड डालने की परकिरिया में लग रहे हैं जो दो हजार क्रोड की है अगर ये सारी चीज़े हो जाती वह नहीं दिखेगा तब तक कि इसके अंदर कुछ भी अच्छी मंसा में नहीं बनानी है बलकि होल्ड वाली मंसा बनानी है क्यों बनानी है क्योंकि सरकार ने इसके अंदर 10 रुपे करीब का अपने स्टेक लिया है तो वहां तक जब ये जाएगा तबी तो सरकार को भी कु बैटना है क्योंकि ये फंड के लिए तैयारी कर रहा है और फंड अगर इसके अंदर पूरी चीज़े आ जाएं फिर इसके अंदर तेजी के अंकेत आपको दिखेंगे ये तब हो रहा है ये इन सारे पैसों को सर फाइब जी गेर खरीदने के लिए लगाएगा क्योंकि इनों कहीं ये 2000 क्रोर करेंगे तो ये सारा का सारा फाइब जी गेर के लिए है और जब ये फाइब जी लॉंच कर देंगे तो कहीं न कहीं फिर तो तीजी आएगी ना फिर तो इसे कोई न कोई पैसा देगा और जब इसे पैसा बैंक दे देंगे फंड आ जाएंगे तो कहीं न कह बहुत positive संकेत हो जाएगी लेकिन सरकार ने कहा था कि Vodafone Idea को पैसा डालना होगा और ये new जो दरसारी है कहीं न कहीं दरसारी है कि सरकार की बातों में Vodafone Idea भी चल रहा है ये इसने बात की है पूरा confirm होने दो वो तब होगा जब ये बता देगा कि इस दिन ये पैसा डालने है उस जिन से इसके अंदर तेजी आएगी फिर भी साट दिन का Vodafone Idea में इंतिजार की ये सरकार जिस तरीके से सेनाए साजो समान के लिए 70,584 क्रोड रुपे की मंजूरी दे गई है उसके अंदर डिफेंस के से आपको अच्छी निती से देखने चाहिए लेकिन मेरे हिसाब से बीएल यहाँ पर बहुत मुझे बैस्ट लग रहा है एंटी पीसी के अंदर मेलेसे की कमपणी ने 20% स्टेक के लिए जो बात की है एक पोजिटिव संकेत और ग्रीन अनर्जी में उतरने के लिए एंटी पीसी पहले ही गुजरात गेस के साथ एक समझोता गुजरात में कर चुका है जो सूरत में इनका एक प्लांट निकल रहा है यह भी आपको समझ कर सर चलना पड़ेगा और BPCL जिस तरीके से हाईवे में अपने चार्दिंग स्टेशन लगाने की परकिरियाओं को सुरू कर दिया है जिसके अंदर भी 6 लगें उसके बाद 200 एंड में लगें तो ये भी एक आने वाली उजवलता मुझे दिख रही है और कहीं न कहीं अगर आपके पास ज़्यादा पैसा है तो ज़्यादा पैसा ज़्यादा कमाके भी दे सकता है लेकिन ज़्यादा पैसा आपको डुबा भी देगा अगर आपने उन चीजों को नहीं समझा तो चीटी को अटा दीजे गाएं को रोटी दीजे और अपने बच्चों को जादा से जादा प्यार कीजे क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ जब तक के लिए नमस्कार